Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. जब भी हमारे जीवन में विपत्ति आती है, हम डर जाते हैं, हमारा सोचने का नजरिया बदल जाता है, हम व्याकुल हो जाते हैं। सिचुएशन इतनी जब भयावह होती है तो हम हम ये देखते हैं कि हमारे साथ कौन खड़ा है। हम अपने संबंधों को, हम अपने रिश्तेदारों को, हम अपने पड़ोसियों को खुद आप व्याकुल हो जाते हैं और डरते हैं और आपका भरोसा छूट जाता है कि अब कोई नहीं है, अब कोई नहीं है जो मेरा सहारा बनेगा, जो मेरे हाथ थामेगा, जो मुझे लेकर चलेगा। Praise the Lord, hallelujah. कई बार ऐसी सिचुएशन आती है आप लोगों के जीवन में, जरा सी परीक्षाएं आती हैं, दुख आता है, विपत्तियां आती हैं और हम लड़खड़ाने लगते हैं, हम डर जाते हैं। नौकरी छूट जाए, बच्चा फेल हो जाए और धंधा ना चले, तो हमारे मन में होता है कि हम क्या करेंगे, आगे क्या होगा, भविष्य क्या है हमारा। अंधकार ही अंधकार हमारे जीवन में दिखता है। लेकिन मेरे भाई, मेरी बहन, आज मैं आपको बताऊंगा कि इस अंधकार से, इस डर से हम कैसे छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं, कैसे हम निकल सकते हैं। हम विजयी हैं। अपने पड़ोसी से बोलिए कि मैं विजयी हूं। यस, अंगीकार करिए। अपने पड़ोसी से बोलिए मैं आशीषित हूं। यस, आप नहीं जानते कि आपके लिए पिता परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेजा और उसने आपके लिए अपनी जान गंवाई है। इसलिए नहीं गंवाई है ताकि आप रोएं। परमेश्वर ने इसलिए नहीं आपको चुना है कि आप आंसू बहाते रहें। परमेश्वर ने आपको अपना पुत्र बनाया है। परमेश्वर ने आपको इसलिए चुना है ताकि आप हर पल विजयी महसूस हों। हालेलुया, आमीन। हमारा जीवन अद्भुत है। Praise the Lord. हम कहां जाने वाले हैं? परमेश्वर के सिंहासन के सामने। और कौन लेने आने वाला है? उसका पुत्र हमें लेने आने वाला है। आमीन। इस चीज को कभी मत भूलिए कि मुझे धरती से स्वर्ग में लेके जाने वाला उसका पुत्र है। यानी कि आप कितने बहुमूल्य हैं। हेलो, आप कितने बहुमूल्य हैं।
तो उस विचार को कभी मत अपने अंदर से जाने दीजिए। परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को भेजा ताकि हम आशीष पाएं। इसलिए आज मैं बत-, बताऊंगा आपको कि किस तरीके से विपत्तियां कितनी भी हों, रुकावटें कितनी भी हों, पहाड़ कितने भी ऊंचे क्यों ना हों, लेकिन जिस दिन आप ये महसूस करेंगे, जब आप ये अंगीकार करेंगे और धीरज के संग, अनुशासन के संग, पवित्रता और प्रार्थना के साथ उस परमेश्वर को याद करेंगे और धन्यवाद देंगे, वो आपके सामने खड़ा होगा। आमीन। पिता परमेश्वर, हेलो, आपको प्रार्थना में यह कहने की जरूरत नहीं है मैं अकेला हूं। आपको प्रार्थना में यह कहने की जरूरत नहीं कि परमेश्वर मुझे तेरी जरूरत है। आपको उस पिता को यह बताने की जरूरत है कि मैं तुझ पर ही भरोसा करता हूं। हालेलुया। जिस दिन आपने अपना भरोसा उस पर रखा, जिस दिन आपने उसको एहसास दिलाया, जितने, जिस दिन आपने अपने जीवन को उसके लिए समर्पित करके अपने जीवन को ज-, जीना शुरू किया, आप देखेंगे हर पल वो आपके साथ है, हर पल वो आपके साथ है। Praise the Lord. मत्ती सात का सात क्या कहता है? मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो तुम पाओगे, खटखटाओगे तो दरवाजा खुलेगा। आमीन। कैसे मांगना है, कैसे ढूंढना है और कैसे खटखटाना है, आज मैं आपको बताऊंगा। Praise the Lord, hallelujah, आमीन। एलिय्याह ने जब राजा अहाब के सामने उस वेदी को परमेश्वर की आग से भस्म करवाया था, हालेलुया, उसके बाद उस मोरेब पर्वत पर एलिय्याह ने घुटने टेके और अपने शिष्य से कहा, देख बादल आ रहे हैं, बारिश होगी। हालेलुया। उसने एक बार शिष्य को बोला, देख मैंने प्रार्थना की, देख बादल आए कि नहीं आए? उसने कहा नहीं आए। दूसरी बार बोला, बादल आए कि नहीं आए? नहीं आए। तीसरी बार बोला, चौथी बार बोला, पांचवी बार बोला। हालेलुया। अगर आप Bible देखेंगे तो उसने गिनती खत्म नहीं की। जब तक उसे Bible, जब तक उसे बादल नहीं दिखा तब तक वो देखता रहा, प्रार्थना करता रहा। Praise the Lord. मेरे आशीष का बादल दिखेगा। हालेलुया। आपने जो मांगा है वो आपको मिलेगा। मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, नहीं मांगते रहो तो तुम्हें दिया जाएगा। मांगते रहो।
अपने मांगने में कमी मत रखिए, अपने मांगने में विश्वास कम मत करिए। मांगिए, मांगते रहो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढते रहो तो तुम पाओगे, खटखटाते रहो तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। Hallelujah, praise the Lord. आप किससे मांग रहे हैं? आपका अगर बाप, मेरा बेटा कई बार करता है, उसे जो चीज चाहिए होती है और मैं नहीं देता हूं, मेरे पीछे पड़ जाता, पापा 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 देना है देना है, प्लीज पापा प्लीज पापा, और अंत में मैं दे देता हूं। Praise the Lord. यही स्वर्गीय पिता है। मांगो, और अगर आपको नहीं मिल रहा है ना तो मेरे भाई मेरी बहन, आपको मांगना नहीं आता है, आपको उसे पिता कहना नहीं आता है, आपको उसे पिता बनाया नहीं आपने अभी तक। Praise the Lord. हमें सिखाया जाता है, हम कई बार डरते कह रहे हैं नहीं नहीं हमने पाप किया यार, हम प्रभु के काबिल नहीं है, हम पिता के काबिल नहीं है, हमने पाप किया है, हमने गलती की है, हम नहीं मांग सकते। मेरे भाई मेरी बहन, वो आपका पिता है। यीशु मसीह ने बलिदान होकर आपके और पिता के बीच की दीवार गिरा दी है। अभी आपका संबंध डायरेक्ट पिता परमेश्वर से है, वो सामने है, उसे मांगिए, डरिए मत, उसे मांगिए। हालेलुया। अपने आप को पहचानिए, उसे मांगिए। इजरायली जब यरदन नदी के पार आए थे तो उनके सामने यारिहो शहर था, और उन्होंने सुना हुआ था और देखा था कि यारिहो शहर की जो दीवारें थी चारों तरफ इतनी मोटी मोटी दीवारें थीं कि उस पर दो रथ भागते थे। उन दीवारों पर इतनी चौड़ी दीवारें थीं कि उन पर दो रथ भागते थे एक साथ। आप सोचिए कितनी चौड़ी दीवार होगी और कितनी ऊंची दीवार थी। तो पूरा यारिहो देश जो था वो उन दीवारों से परिक्रमा के साथ बंधा हुआ था, उन दीवारों के बीच में था। Praise the Lord, hallelujah. और परमेश्वर ने कहा था कि यहोशू से कि मैं तुम्हें वो देश दे दूंगा। Praise the Lord. मैं जब वो वचन पढ़ता हूं, अध्याय 6, यहोशू अध्याय 6 पढ़ता हूं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। मुझे परमेश्वर के प्रेम को जब मैं देखता हूं, मैं, मैं भाव विभोर हो जाता हूं कि इतना प्यारा मेरा परमेश्वर है। हालेलुया। अगर आप कभी अकेले देखें, आप डर जाते हैं, अरे मेरी विपत्ति इतनी बड़ी है, अरे मुझे स्कूल की फीस के दस हजार रुपए देने, अरे मुझे मकान का किराया देना है, दस हजार रुपए किराया है, मेरा राशन आने वाला है दस हजार का। जब आपके सामने एक चट्टान, एक पर्वत खड़ा होता है, आप हिल जाते कि कैसे होगा। हालेलुया। आज मैं आपको बताऊंगा कैसे होगा। परमेश्वर ने क्या कहा? यारिहो की दीवार जो तुम देखते हो, ये दीवार ये फिर नहीं होगी। आज तुम जब इस दीवार को देखते हो, इस शहर पनाह को देखते हो, ये फिर नहीं होगी। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए अपना यहोशू छह का दो से पढ़िए। हालेलुया, छह का दो से पांच।
फिर यहोवा ने यहोशू से कहा, सुन, मैं यारिहो को उसके राजा और शूरवीर समेत तेरे वश में कर देता हूँ।
हाँ,
इसलिए तुम में जितने योद्धा हैं नगर को घेर ले और उस नगर के चारों ओर एक बार घूम आए।
आमीन। तीसरा क्या कहता है? तुम्हारे सब शूरवीर नगर जो नगर को घेर कर उसकी एक बार परिक्रमा करें। ध्यान दीजिएगा ये तरीका, इसी तरीके को आपको अपनाना है। जब आपके सामने पहाड़ होगा, जब आपके सामने विपत्तियों की शहर पनाह होगी, आपको इसी तरीके को अपनाना है। प्रेज़ the Lord. ध्यान दीजिए, आपके जीवन में विपत्तियां आती हैं, परीक्षाएं आती हैं, पहाड़ खड़े हो जाते हैं कि अब क्या करूं। एक सवाल, एक क्वेश्चन आता है कि अब क्या करूं। अंधेरा छा जाता है कि अब क्या होगा मेरे भविष्य का, मेरे बच्चों का क्या होगा। यह तरीका है जो मैं आज आपको बताने वाला हूं। Praise the Lord, hallelujah. उसने क्या कहा? तुम्हारे सब शूरवीर नगर को घेर लें, उसकी एक बार परिक्रमा करें और छह दिन तक ऐसा ही किया जाए। हेलो, क्या कहा? छह दिन तक ऐसा ही किया जाए। Praise the Lord. क्यों कहा ऐसा? क्यों कहा परमेश्वर ने कि उसकी परिक्रमा करिए? यानी कि जितना यारिहो देश था, जितना बड़ा, उस पूरे प्रदेश की, उस पूरे देश को जाकर घूमकर देखना है आपको। परिक्रमा करनी है, यानी कि आपको देखना है। हालेलुया। आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? Praise the Lord. आपको उसको देखना क्यों कहा? हालेलुया। होता क्या है, जब आपके जीवन में दुख आते हैं, जब आपके जीवन में परीक्षाएं आती हैं, जब आपके जीवन में संकट आते हैं, तो आप उस संकट से डर जाते हैं, बिना जाने, बिना देखे, सिर्फ सुनते हैं और डर जाते हैं। अरे डॉक्टर ने कह दिया ये बीमारी है, अरे कोई बात नहीं यार, हॉस्पिटल तो जाने दो, रिपोर्ट तो आने दो, प्रार्थना तो करने दो।
Praise the Lord. Hello, हम एकदम डर जाते हैं। क्या कहता है परमेश्वर? उस यारिहो देश की पूरी परिक्रमा कर, ताकि जिसको तुम जीतने वाले हो उसको तुम देखो और एहसास करो कि मुझे इसको जीतना है। और परिक्रमा करने के बाद क्या करना है? उनको बैठ जाना है, कुछ नहीं काम करना है। दिन में एक बार परिक्रमा करनी है और घर में आकर बैठ जाना है। Praise the Lord, hallelujah. ध्यान दीजिए, ये जो बैठने का समय है, ये समय कैसा बिताना है, एकांत का समय कैसे बिताना है। जब हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्त चले जाते हैं, सांत्वना देकर नहीं तुम्हारा अच्छा होगा, अरे पहाड़ निकल जाएगा, अरे तुम्हें नौकरी मिलेगी, <clears throat> अरे तुम्हारा खर्चा निकल जाएगा। दोस्त आए, रिश्तेदार आए, आपको सांत्वना देके चले गए। देने के बाद जब आप अकेले रह जाते हैं तो आपको कैसे अपना समय बिताना है। अगर आप इस तरीके के समय नहीं बिताएंगे तो शैतान आपके जीवन में काम करता है। हालेलुया। शैतान बताता है आपको, जो मैं बता रहा हूं अगर आप नहीं बताएंगे तो शैतान क्या कहेगा, अरे देखा अब कुछ नहीं हो सकता, ये जो तेरा दोस्त आया था ये भी झूठ बोल के गया है, तेरा पड़ोसी भी तेरा मजाक बना के गया है, और तेरे पास कुछ भी नहीं है, कल तेरा मालिक मकान आएगा और तुझे धक्के देकर निकाल देगा। जब आप कुछ नहीं करते। Praise the Lord. चार चीजें हमें करनी है। जब इन परिक्रमा करने के बाद, हालेलुया, पूरे यारिहो शहर की परिक्रमा करने के बाद जब लोग बैठे तो उन्होंने चार चीजें की। हालेलुया। पहली, पहला क्या था उनके साथ? अनुशासन था। क्या था? बोलिए अनुशासन, बोलिए अनुशासन। दूसरा था धीरज। दूसरा क्या था? धीरज। धीरज के साथ विश्वास। बोलिए धीरज के साथ विश्वास, धीरज के साथ विश्वास। तीसरा था पवित्रता। तीसरा क्या है? पवित्रता। और चौथा है प्रार्थना और धन्यवाद। चौथा क्या है? आमीन। Praise the Lord. जब आप किसी समस्या में हैं, देखिए मैं आपको बताऊं, अनुशासन आपके जीवन के लिए बहुत जरूरी है। सबसे पहले शैतान आपके अनुशासन को छीन लेता है, आपको आलसी बना देता है। जरा सी आपके जीवन में प्रॉब्लम आती है, आप आलसी हो जाते हैं, आप शक्की हो जाते हैं, आप संदेह करने लगते हैं, आप संदेह करते हैं अपने ऊपर, दोस्त पर, अपनी सिचुएशन पर।
हालेलुया। आप संदेह करने लगते हैं। तो अनुशासन आपके लिए बहुत जरूरी है। जिस तरह आप सुख में रह रहे हैं वैसे ही आपको दुख में रहना है। लेकिन सुख में कैसे रह रहे हैं? जब दिन अच्छे थे आप प्रार्थना में हैं, वेरी गुड। आप प्रभु को समय देते हैं, वेरी गुड। आप परमेश्वर को अपने जीवन का सर्वस्व मानते हैं, very good, praise the Lord. उसी तरीके से आप दुख में भी धन्यवाद करिए, प्रार्थना में रहिए। आपका अनुशासन कम नहीं होना चाहिए। Praise the Lord. आप हताश मत हो जाइए। शैतान आपको हताश करने की कोशिश करेगा, शैतान आपके अंदर मन में संदेह लाने की कोशिश करेगा, शैतान आपको डराएगा, आपको बताएगा किसी ना किसी के द्वारा कि तेरा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन आपके अंदर विश्वास की चट्टान होनी चाहिए कि मेरा यीशु मेरे लिए मरा और मर के जिंदा हो गया है। आमीन। 2000 साल पहले यीशु मसीह आपके लिए मरा और मर के जिंदा हो गया। अगर इस सत्य को आप अपने अंदर बना के रखेंगे, इस सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ेंगे, इस सच्चाई को अपने गले लगा के रखेंगे, कोई भी समस्या हो, कुछ भी हो, परमेश्वर आपके करीब ही रहेगा। हालेलुया। याद रखिए, बहुत जरूरी है इस सत्य को अपने अंदर डालना है। इसलिए अनुशासन बहुत जरूरी है, आपका अनुशासन बहुत जरूरी है। मूसा ने अनुशासन के साथ परमेश्वर को जीता। आपको पता है, अगर आप निर्गमन पढ़ेंगे, पहले 7-8 अगर चैप्टर आप पढ़ेंगे, आपको पता चलेगा कि मूसा का अनुशासन, मूसा का अपना जीवन कुछ भी नहीं था। मूसा मिस्र में अपनी बीवी बच्चों को लेकर नहीं आया। Praise the Lord. वहां वो अकेला था। दिन में बोलता था परमेश्वर कि जा फिरौन से बात कर, और रात को आकर परमेश्वर से बात करता था, और रात को ही परमेश्वर बोलता था सुबह सूरज उगने से पहले, फिरौन के नील नदी जाने से पहले तू वहां खड़ा रहे और उसको तुझे ये आज्ञा देनी है। पढ़िए आप, मूसा का जीवन अपना जीवन नहीं था। रात को फिरौन से बात करता था और सुबह फिरौन के पहुंचने से पहले वो नील नदी पहुंच जाता था। Praise the Lord. आपके जीवन में अगर अनुशासन नहीं है तो आप विजयी नहीं हो सकते। अनुशासन बहुत जरूरी है। समय से प्रार्थना करना, समय से वचन पढ़ना, समय से हर काम करना। जब हमारे पास, हम काम के लिए प्रार्थना करते हैं कि आज मेरे पास काम नहीं है, काम नहीं है, काम नहीं, प्रभु काम दे, प्रभु काम दे, और परमेश्वर ने प्रार्थना सुन ली, आपकी काम आ गया। मैंने कई देखा है, हमारे यहाँ बहनें आती हैं, सोलह सोलह साल की बहनें जिनको बच्चा नहीं था, इस चर्च में आई थी, हमने प्रार्थना की, उनके बच्चा हुआ, उन्होंने चर्च आना बंद कर दिया।
चर्च आना बंद कर दिया। क्यों? बच्चे को संभालना है। ठीक है भाई, एक दो महीने संभालो, लेकिन प्रभु में समय दो। Hallelujah, praise the Lord. नहीं आते, आपका काम हो जाता है, आप घर में बैठ जाते हैं। और जब आप बताएं उनको कि आपको घर पे आना है, तो कई बार हमको सुनने को मिलता है कि पास्टर वचन के द्वारा हमको बहुत सुनाते हैं, पास्टर वचन के द्वारा हमको सुनाते हैं। ऐसे तो नहीं बोलते, लेकिन वचन के द्वारा पास्टर हमको सुनाते हैं। आज मैं आपको बताऊं, हाँ मैं सुनाता हूं, मैं वचन के द्वारा आपको सुनाता हूं। किसको सुनाऊंगा? इनको सुनाऊंगा क्या? ये जो बाहर के हैं, वो जो यहां पर नहीं है, उनको सुनाऊंगा क्या? आपने सच पहचाना, मैं आप ही को सुनाता हूं। Praise the Lord. लेकिन आपको दुख होता है, आपको लगता है अरे पास्टर तो पत्थर मार रहे हैं, एक पत्थर और आया, ये मैं ही हूं। लेकिन मैं आपको बता दूं, किसी पास्टर ने कहा बहुत अच्छा, हाँ आप नहीं जानते मैं पत्थर नहीं मार रहा हूं, मैं आपके जीवन में रस्सी डाल रहा हूं ताकि आप उस रस्सी को पकड़कर बाहर आ जाएं। अगर आप ये समझते हैं कि आपके लिए पत्थर है और आप उस पत्थर को लेकर खड़े रहेंगे ना, आप डूब जाएंगे। वो पत्थर नहीं है। मैं जो आपको वचन दे रहा हूं, मैं जो आपको बोल रहा हूं वचन के द्वारा कि आप गलत जा रहे हैं, वाकई आप गलत जा रहे हैं। और अगर आप नहीं समझते हैं, आप नहीं समझते हैं, मैं आपको पत्थर नहीं मार रहा हूं, मैं आपको रस्सी फेंक रहा हूं, क्योंकि मैं आपसे प्यार करता हूं और मैं चाहता हूं कि वो रस्सी पकड़कर आप बाहर आए। हेलो, मैं आपके सामने रस्सी फेंक रहा हूं, लेकिन नहीं, ये तो पत्थर है। अगर मेरे वचन को आपने नहीं समझा और उस पत्थर को आपने थाम के रखा तो आप डूब जाएंगे। बाकी बता रहा हूं मैं आपको, एक पासवान का मतलब क्या है, मैं यहां पर क्यों हूं, क्यों हूं मैं यहां पर? आपकी चापलूसी करने के लिए हूं क्या? आप दान दशांश देते हैं इसलिए मैं आपकी प्रशंसा करता रहूं? मैं एक आत्मिक पिता हूं और जो परमेश्वर मुझे बताता है कि अगर आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं तो मुझे बताना है कि आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं। Praise the Lord. असली पिता वही है जो अपने बच्चे को डांट डपट कर सही रास्ते पर लेकर आए।
अगर मैं आंखें बंद करके, कान बंद करके चुप रहूंगा तो आज नहीं तो कल परमेश्वर मुझसे पूछेगा। आप नहीं जानते आप लोग परमेश्वर के लिए कितने बहुमूल्य हैं। आपको नहीं पता कि परमेश्वर ने आपको कहां से निकाला है। दलदल की कीचड़ में से आपको निकाला है और अपने इकलौते पुत्र के लहू से आपको धोया है। अभी भी यीशु के जख्मों से लहू बह रहा है, वो लहू गया नहीं है, वो जख्म अभी भी हरे हैं। पिता परमेश्वर के बा-, बाजू में बैठा है, पर यीशु मसीह जब आएगा तो आपको अपना जख्म दिखाएगा। अभी भी हैं उसके जख्म। क्यों? क्योंकि वो आपसे प्यार करता है। आप अपने से प्यार नहीं करते। मैं आपको सच कह रहा हूं, आप अपने से प्यार नहीं करते। अगर आप अपने से प्यार करते तो आप यीशु के अनुसार चलते। आप क्या समझते हैं? अपनी रोटी के लिए सोचना, श्वास रखना, दान दशांश ना देना, परमेश्वर के वचन पे ना चलना, आप क्या समझते हैं? आप अपने से प्यार करते हैं? आप अपने दुश्मन हैं, आप अपने दुश्मन हैं। फिर पत्थर फेंक रहा हूं, फिर पत्थर फेंक रहा हूं। जो पत्थर समझ के लेगा वो डूबेगा, जो रस्सी समझ के लेगा वो बाहर आ जाएगा। फिर बोल रहा हूं, हमें कहां जाना है? परमेश्वर ने हमको यहां पर क्यों रखा है? ताकि वो हमें अपने पास बुलाए। आमीन। हेलो, किसके लिए? ताकि वो हमें अपने पास बुलाए। लेकिन अगर इसी तरीके से हम अपने से प्यार करते रहे ना, अपने स्वार्थ में रहे, तो मुश्किल है आपका जाना, मुश्किल है। इतनी आसानी से वो नहीं मिलता है। वो आसानी से आपको उसने चुन लिया है, आसानी से चुन लिया है। जब नूह के जमाने में आठ लोग बचे थे, ग्यारह लाख लोग थे उस समय, आठ लोग बचे थे। और इजरायलीज जो कि सीने सीने जंगल में थे, दो लोग बचे थे। Praise the Lord. और अब यीशु आने वाला है, पता नहीं कितने लोग जाएंगे। मैन, इसलिए ध्यान दीजिए, ये जो आपको पत्थर लग रहे हैं ना, धन्यवाद दीजिए कि मेरे बारे में प्रभु सोच रहा है। धन्यवाद कि मेरे बारे में प्रभु सोच रहा है और मेरे बारे में सोचकर पासवान को बोल रहा है।
ध्यान दीजिए, गलत तो मत समझिए, मुझे कोई स्वार्थ नहीं है आपसे, एक पैसे का भी स्वार्थ नहीं है। लेकिन अगर परमेश्वर मुझे कोई शिक्षा देने के लिए बोलता है और मैं अगर ना बोलूं तो मैं गलत हूं। हो सकता है आपको पसंद नहीं आए, हो सकता है आपको लगे कि पास्टर क्या पास्टर बार बार बोलते हैं, जब देखो घर में जाओ तो बोलते हैं, बाहर जाओ तो बोलते हैं। आप क्यों नहीं समझते ये मेरा काम है, ये मेरा काम है। क्या मैं आपके लिए घर में प्रार्थना बंद कर दूं? जो मैं घर में बैठकर आपके लिए प्रार्थना करता हूं, क्या बंद कर दूं? हां या ना? क्योंकि मैं आपके लिए घर में बैठकर प्रार्थना करता हूं पूरा वीक, इसलिए प्रभु मेरे मन में डालता है कि ये भाई ये बहन गलत जा रहा है, इसको बता। Praise the Lord. परमेश्वर चाहता है और मेरी प्रार्थना है कि मेरा पूरा कलीसिया प्रभु के पास जाए। हेलो, इसलिए अनुशासन जरूरी है। Praise the Lord. यहोशू ने कहा कि तुम्हें एक बार परिक्रमा करनी है और करके बैठ जाना है, परिक्रमा करके बैठ जाना है। क्या करना है? प्रार्थना करनी है, धीरज रखना है, धीरज। कल का, कब का इंतजार करना है? कल का। परिक्रमा करके बैठकर ये नहीं करना, अरे तूने देखा यरीहो की वो दीवार, उसमें कील लगी हुई थी, अरे देखा तूने वो यरीहो की दीवार, उसमें कांच लगा हुआ था, देखा तूने, देखा? नो। हेलो, इसमें नहीं लिखा हुआ है। आपको परिक्रमा करके धीरजवंत होके प्रार्थना में रहना है, उसको याद करना है। आपका विश्वास कम नहीं हो। एक परिक्रमा करने के बाद यरीहो की दीवार नहीं टूटी। Praise the Lord. और परिक्रमा करने के बाद दीवार टूटती है, उनको यह भी विश्वास नहीं था क्योंकि उन्होंने आज तक कभी देखा नहीं है। लेकिन किसने कहा है? पिता परमेश्वर ने कहा है, मेरे प्रभु के मुख से निकला है और वो काम होगा। वो मुझे अकेला नहीं छोड़ेगा, वो मुझे भूखा नहीं सुलाएगा। उसने मुझे चुना है, मेरे लिए उसकी अद्भुत योजना है।
Praise the Lord. अपना काम करिए, अपने अंदर गलत भावना लेकर मत आइए। जब आप धीरजवंत होकर बैठ रहे हैं, गलत भावना नहीं, एक ही भावना है, वो है, वो है, जो वो कहता है वो करता है। Hallelujah, praise the Lord. इब्रानियों ग्यारह का छह क्या कहता है? पढ़िए बेटा, इब्रानियों ग्यारह का छह जल्दी से पढ़िए, पढ़िए।
और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है।
उसको ले, मनी को बोल। हाँ
और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है,
हाँ, आगे।
क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वालों का प्रतिफल देता है।
आमीन, हालेलुया। विश्वास क्या है कि वो है। अगर वो है तो आपकी जरूरतों को पूरी करेगा। अपने खोजने वाले को प्रतिफल देता है। Praise the Lord. प्रार्थना करने वालों को प्रतिफल देता है, बुलाने वालों को प्रतिफल देता है, मांगने वालों को प्रतिफल देता है। परमेश्वर के पास आने वालों को विश्वास करना चाहिए। Praise the Lord. प्रतिफल आपको कब मिलेगा? जब आप उसे बुलाएँगे विश्वास के संग कि वो है। अब आप बुला रहे हैं लेकिन आपका विश्वास नहीं है। प्रभु यीशु मेरे जीवन में आओ और मुझे आशीष दे और मेरी समस्याओं को दूर कर। Praise the Lord. प्रार्थना करते ही आप कहीं और चले गए, अरे यार वहाँ भी चलते हैं यार, अंकल ने बताया था कि वहाँ भी प्रार्थना करेंगे तो हो जाएगा, वो भी प्रार्थना करेंगे तो हो जाएगा, उस वहाँ जाएँगे प्रार्थना करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। मैन, इसका मतलब आपने विश्वास ही नहीं किया। जब आप प्रार्थना कर रहे हैं तो आप क्या विश्वास कर रहे हैं कि उस वो, वो आपकी प्रार्थना सुन रहा है? यही तो है कि आप प्रार्थना करते समय विश्वास नहीं करते कि वो है और वो सुन रहा है। मैं मांग रहा हूँ, वो सुन रहा है। वो अंधा नहीं है, वो बहरा नहीं है। यशायाह फिफ्टी, फिफ्टी नाइन का एक निकालिए। यशायाह फिफ्टी नाइन का एक।
सुनो, यहोवा का हाथ ऐसा छोटा नहीं कि उद्धार ना कर सके, ना ही वो ऐसा बहरा हो गया है कि सुन ना सके। वो सुनता है, जब आप बुलाते हैं ना, सुनता है, लेकिन वो देखता है कि मेरी बच्ची किस विश्वास के संग बुला रही है। हालेलुया। वो आपको देना चाहता है। आप क्या समझते हैं कि परमेश्वर ने आपको दुखी, दुख देने के लिए चुना है क्या? ये अगर आपके मन में विचार आ रहा है ना, तो ये विचार शैतान की ओर से है, जिसने अपने इकलौते पुत्र को आपके लिए बलिदान कर दिया, वो क्या चाहेगा कि आप एक पल भी दुखी हो? हेलो, जिसने अपने इकलौते पुत्र को बलिदान कर दिया आपको पापों शापों से मुक्त करने के लिए, क्या वो चाहेगा कि आप दुखी हो, आप चिंता में रहें? मैं इससे बड़ा प्रूफ क्या है? यीशु की कब्र अभी तक खाली है। क्या है इससे बड़ा प्रूफ? इसलिए धीरजवंत, धीरज के संग प्रार्थना करिए कि वो है और अपने बुलाने वालों को सुनता है। हालेलुया। आपको पता है यूसुफ के बारे में? यूसुफ को जब सत्रह साल का था तो परमेश्वर ने उसको दर्शन दिया था कि चाँद सितारे तेरे सामने झुकेंगे, चाँद सितारे तेरे सामने झुकेंगे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि उसके भाइयों ने उसे गड्ढे में डाल दिया और उसे मिस्र में बेच दिया। पोतीपर के घर में गया वो ऐसे दासत्व, और वहां सेवा कर रहा था। वहां पर उसकी वाइफ ने गलत संबंध बनाने की कोशिश की और उसने जब नहीं माना तो उसे जेल में डाल दिया। बारह साल तक यूसुफ जेल में रहा। बारह साल तक, एक साल नहीं, दो साल नहीं, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं। आज हमारी समस्या का समाधान अगर वचन, अगर आप किसी पासवान के पास जाते हैं, आपने प्रार्थना की प्रभु तुझे आशीष देगा, और नेक्स्ट वीक तक आपको आशीष नहीं मिली तो आप कहते हैं चर्च बदलो यार, ये पास्टर सही नहीं है। यूसुफ बारह साल तक जेल में रहा और धीरज के साथ कि मेरे परमेश्वर ने जो कहा है वो होगा। आमीन। हेलो, किसने कहा है? आमीन। आपने कहा है? आपकी मम्मी ने कहा है? आपके पिता ने कहा है? किसने कहा है? परमेश्वर ने कहा है। मेरे परमेश्वर के मुख से बात निकली है।
कभी गलत बात अपने मुंह से मत निकालिए। एक भाई को मैं जानता हूं, बहुत अच्छा उनका बिजनेस था। उनका दोस्त एक प्रॉब्लम में आया, विश्वासी था आदमी जिसका बिजनेस था। उनका दोस्त प्रॉब्लम में आ गया, बहुत प्रॉब्लम में आ गया। तो उसने अपने दोस्त से कहा, जो बिजनेसमैन था जिसको पैसा था, भाई थोड़ा सा पैसा मुझे दे दे यार, मेरी जरूरत है यार, मेरे बच्चे हैं, काम नहीं है, प्लीज दे दे पैसा। और वो भाई बोलता मेरा पैसा ही नहीं है, क्या बात कर रहा है, उसका पैसा है नहीं, मेरा पैसा ही नहीं है। अरे भैया मेरे पास तुझे पैसा देने के लिए है ही नहीं, पैसा है ही नहीं। उस आदमी ने कहा ठीक है, जैसा तू चाहता वैसे ही हो। खत्म हो गया उसका पैसा। आपके पास है और आप मना कर रहे हैं। आप जानते हैं परमेश्वर कैसे काम करता है? परमेश्वर कैसे काम करता है? वो आपको देता है ताकि आप किसी को दें। वो आपको ऊंचा उठाता है ताकि आप किसी के लिए आशीष का कारण बने। और आपके पास पैसा आने के बाद बोलते हैं आप नहीं है, जैसा तू कह रहा है वैसा ही हो। डूब गया पैसा, वो बिजनेसमैन खत्म हो गया। मुझे और आपको कौन बना रहा है? अरे मेरे बिजनेस को कौन चला रहा है? अरे अगर वो नहीं है आप कुछ भी नहीं है। आप नहीं जानते, अगर वो हट गया पागल हो जाएंगे आप। वो हमारी बेवकूफियों को भी नजरअंदाज करता है। यूसुफ बारह साल तक धीरजवंत होकर, प्रेज द लॉर्ड, पिलान पिलाने वाला जो साकी था और जो बजाना, वो जो खाना बनाता था, जो मिस्र के फिरौन के बंदे थे, वो उनके दर्शन को उसने बताया, वो दर्शन पूरे हो गए। Praise the Lord. उसने ये नहीं कहा कि परमेश्वर मैं सबके दर्शन बता रहा हूं पूरे हो रहे हैं, लेकिन जो तूने मुझे दर्शन दिया था वो तो पूरा नहीं हो रहा है। उसने नहीं कहा। उसने धीरज रखा कि मेरे प्रभु ने क्या कहा है। अपने मुंह से गलत शैतान चाहेगा कि आप अपनी आशीषों को रोक दें।
कैसे? कैसे? अगर यूसुफ अपने मुंह से कहता कि क्या पता यार, वो जो मैंने दर्शन देता, देखा था सही था भी कि नहीं था, परमेश्वर मेरे साथ है कि नहीं है, क्या पता, शैतान उस चीज को रोक लेता। जेल में होने के बाद, भाइयों के बेचे जाने के बाद, वो जेल में कह रहा है कि प्रभु मेरे साथ है, उसने जो कहा है वो होगा। आमीन। इसलिए ये जो यरीहो की शहर पनाह है, जब ये एक चक्कर काट के आए तो विश्वास के संग, अनुशासन के संग, धीरज के संग बैठ गए, विश्वास के संग कि जो प्रभु ईश्वर ने कहा है होगा। Hallelujah, praise the Lord. अब आप बताएं धीरज कैसे करेंगे आप? आप में पेशेंस कब आएगा? आप में पेशेंस कब आएगा? जब आप परमेश्वर के कामों को ध्यान में रखेंगे। हालेलुया। परमेश्वर के काम, इन्होंने क्या किया इजरायलियों ने? उन परमेश्वर के कामों को याद किया कि किस तरीके से मिस्र से परमेश्वर लेकर आया, किस तरीके से लाल समुद्र को दो दो भागों में बांटा, किस तरीके से यर्दन की धारा को ऊपर की धारा ऊपर और नीचे की धारा नीचे रह गई, और किस तरीके से हमको लेकर आया। वो परमेश्वर ने कहा है कि ये शहर पहना ढह जाएगी और ढहेगी, क्योंकि परमेश्वर ने कहा है। Praise the Lord. वो सर्वशक्तिमान है। वो कौन है? सर्वशक्तिमान है। तो उसने धीरज के साथ इंतजार किया। नंबर तीसरा, प्रार्थना के साथ धन्यवाद। हालेलुया। प्रार्थना, आप प्रार्थना कैसे करते हैं? क्या प्रार्थना में आप महसूस करते हैं? क्या आप प्रार्थना करने से पहले उस एटमॉस्फेयर को बनाते हैं, प्रभु के लिए सिंहासन तैयार करते हैं? कितने लोग करते हैं? नहीं करते। सुमिता, हालेलुया। प्रार्थना करने से पहले देखिए, आप प्रार्थना इमीडिएट मांगने लगते हैं, उससे पहले स्तुति आराधना करके उसके लिए सिंहासन तैयार करिए। आप किसी से कुछ मांगने वाले हैं ना, प्रार्थना में कुछ मांगने वाले हैं ना, किससे मांगने वाले हैं? परमेश्वर से। और आप उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर को अपने घर बुला रहे हैं जहां पर आप रहते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि प्रार्थना कभी-कभी अपने बिस्तर पे नहीं होनी चाहिए। प्रार्थना अपने बिस्तर से, चाहे आप इधर आ जाएं, कंफर्ट जोन से हटकर होनी चाहिए। बिस्तर पर सोते हुए नहीं, जहां आप सोते हैं वहां प्रार्थना मत करिए, प्रार्थना करिए बाहर।
और जब आप प्रार्थना करें तो परमेश्वर के लिए सिंहासन बनाइए और उसको बुलाइए कि प्रभु आ, तेरे लिए सिंहासन तैयार किया मैंने, तू आ। और उस सिंहासन पर उसे बैठने दीजिए, इंतजार करिए, फिर उसे मांगिए। Praise the Lord. आप किससे मांग रहे हैं? पिता परमेश्वर से। अगर आप अपने पास्टर को भी अपने घर में बुलाएंगे तो आप उसके लिए सोफा तैयार करेंगे ना कि पास्टर को यहां बैठाऊंगी मैं, अपने गेस्ट को यहां बैठाएंगे। करते हैं कि नहीं करते हैं? Praise the Lord. आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर को बुला रहे हैं। ठीक है, ये मत कहिए मेरा घर छोटा सा है, एक ही रूम है। अरे कुछ भी हो, अगर आपने सिंहासन बना दिया परमेश्वर आपके घर आएगा। तो प्रार्थना में पहले सिंहासन बनाइए, उसको बिठाइए उस सिंहासन पर, तब आप उससे बोलिए। और सिंहासन बनाने के बाद जब आप उससे मांग रहे हैं तो ये पूरे मन में विश्वास करिए कि वो बैठा है, वो बैठा है, मेरा यीशु मेरे घर में है। अब आप उससे बात करिए कि प्रभु, उससे बात करिए कि मेरे दिल में ये है, ये प्रॉब्लम है, ये है, ये है, उससे बात करिए। हालेलुया। आप देखने की कोशिश करिए उसे। हालेलुया। वो पिता परमेश्वर है। मूसा सीनै पर्वत जाता था परमेश्वर से मिलने के लिए, और Bible कहती है जब वो वहां से आता था तो उसके चेहरे से किरणें फूकती थीं, किरणें निकलती थीं। मैं आपको बोल रहा हूं, जिस दिन आपने सिंहासन बनाया, जिस दिन उस सिंहासन पे परमेश्वर को बुलाया, और जिस दिन सिंहासन पे बुलाकर परमेश्वर को आपने बोलना शुरू किया, मांगना शुरू किया, आप खुद महसूस करेंगे कि आपके जीवन में, आपके चेहरे पर, आपके रूम में परमेश्वर की उपस्थिति है। परमेश्वर की उपस्थिति है। एक तरीका होता है, आप किसी को मसाज करते हैं, एक तरीका है, इमीडिएट नहीं लग जाते आप, it will take time. आपको पता है मैं कहां से शुरू करूंगा, किस चीज को लूंगा, क्या करूंगा। Praise the Lord. उसी तरीके से प्रार्थना है, हम प्रार्थना इमीडिएट शुरू कर देते हैं।
प्रभु ये, प्रभु ये, प्रभु सुन, समझते नहीं कि वो सुन रहा है कि नहीं सुन रहा, बस जल्दी जाना है, जल्दी जाना, ऑफिस जाना, क्योंकि हम लेट उठे हैं। रात को हमने Facebook देखा है, एक डेढ़ बजे तक Facebook देखा है, वो बहुत ज़रूरी था। चैटिंग की है अपने दोस्तों से, अब सुबह उठने का नहीं हो रहा है और ऑफिस जाना है, आप समझे कि नहीं? तो ऑफिस जाना है, साढ़े नौ, पापा ने कहा है, मम्मी ने कहा है प्रार्थना करो, बस जल्दी से प्रार्थना की, बस प्रार्थना हो गई, चलो। आपने देखा ही नहीं। मैं आपको सच बोल रहा हूं, अगर आपको मसीह जीवन जीना है पूरी तरीके से, आपको अनुशासन के संग सब कुछ करना है। आप चाहे रात को दो बजे आए, डेढ़ बजे आए, अगर सुबह पाँच बजे आपको उठना है तो उठना है। मम्मी नहीं है तो सात बजे, आठ बजे, नौ बजे। पापा ने नहीं उठाया, और आपने क्यों नहीं उठाया मुझे? अरे आप उठा देते तो मैं उठ जाता ना। मेरा बेटा ऐसा नहीं करता है, लेकिन मैं बस बता रहा हूं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। नहीं, मैं किसी और की बात कर रहा था। दूसरे चर्च में जो है ना बच्चे, वो ऐसे ही करते हैं। हमारे चर्च में ऐसा नहीं है कोई। हमारे चर्च में बहुत अच्छे लोग हैं। Hallelujah, praise the Lord. आपको तरीका बता रहा हूं, प्रार्थना का तरीका सीखिए आप। तो ये जो है थे, इन्होंने एक परिक्रमा की और उसके बाद प्रार्थना की। Praise the Lord. और फिर दूसरे दिन परिक्रमा की, फिर प्रार्थना की और धीरजवंत होकर प्रेज़ द लॉर्ड प्रार्थना की। प्रार्थना में हमें जीवन अच्छी तरीके से, यीशु मसीह सुबह सुबह चले जाते थे प्रार्थना के लिए। प्रार्थना का जीवन हमारा होना चाहिए। हमें लगातार प्रार्थना करनी है। कितने लोग अन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं? कब करती है तू? है? सुबह में। आप बाय वॉकिंग भी कर सकते हैं। जो आप सुनते हुए जाते हैं संगीत, वो मत सुनिए। नहीं, मैंने देखा है। हाँ, नहीं, जो भी गलत है। आप यहां से ऑफिस जा रहे हो, अन्य भाषा बोलते जाओ, कोई गलत भावना आपके अंदर अंदर नहीं आएगी। प्रभु काम करेगा। आप काम कर रहे हो, अन्य भाषा बोलो। अकेले में जितना अन्य भाषा बोल सकते हो, ट्रैवलिंग कर रहे हो, अन्य भाषा बोलो। जितनी अन्य भाषा बोलोगे आपकी मुश्किलें उतनी आसान हो जाएंगी। परमेश्वर का सामर्थ्य आपके जीवन में काम करेगा। Praise the Lord. गलत सोच नहीं आएगी आपके मन में।
Hallelujah, praise the Lord. और उसके बाद चौथा है पवित्रता। प्रेज़ द लॉर्ड। पवित्रता के साथ कैसे किया? क्या आप पवित्रता के साथ सुनते हैं? एक मसीह जीवन को कैसे जीना चाहिए? हमारे जीवन का आधार क्या होना चाहिए? पवित्रता। Praise the Lord. यहोशू जब यरीहो की लड़ाई लड़ने के लिए जा रहा था तो परमेश्वर खुद एक मनुष्य के रूप में उसके सामने खड़े हो गए। हालेलुया। यहोशू को निकालेंगे हम पांचवें का चौदहवां। जब यहोशू ने पूछा, सामने देखा कि वो जो एक एक पुरुष था नंगी तलवार लिए हुए खड़ा हुआ था, तो यहोशू ने पूछा कि तू कौन है? चौदहवां। उसने कहा,
तब तब उसने उत्तर दिया, नहीं, वरन मैं यहोवा की सेना का प्रधान होकर अभी आया हूँ।
हाँ।
तब यहोशू ने पृथ्वी पर मुंह से बल गिरकर दंडवत किया और उससे कहा, अपने दास के लिए मेरे प्रभु की क्या आज्ञा है?
हाँ, तब
पंद्रहवा।
तब यहोवा की सेना के अध्यक्ष ने यहोशू से कहा कि अपने पैरों से जूतियां उतार ले, क्योंकि जिस स्थान पर तू खड़ा है वो पवित्र है।
हाँ।
तब यहोशू ने ऐसा ही किया। Praise the Lord, hallelujah. यहां पर परमेश्वर क्या बताना चाहता है कि जब तू काम करने जाए, जहां तू परमेश्वर को बुलाता है वो स्थान पवित्र है। तू अगर युद्ध लड़ने के लिए जा रहा है, मैं तेरे साथ हूं, वो स्थान पवित्र है। परमेश्वर ने बताया कि यरीहो तू अकेला नहीं जा रहा है, मैं भी तेरे साथ जा रहा हूं। लड़ाई तेरी नहीं है, मेरी भी है। इसलिए अपने जीवन में पवित्रता का आशीष, पवित्रता का अपना आधार मान ले। इसलिए पवित्रता से सुनिए, पवित्रता के साथ बोलिए, पवित्रता के साथ आ, कार्य करिए। कोई भी काम, आपके जीवन का आधार पवित्रता होनी चाहिए, क्योंकि प्रभु आपके साथ है। Praise the Lord. यहोशू को परमेश्वर ने गिलगाल में एक पुरुष के रूप में दर्शन दिए और बताया कि तेरी हर लड़ाई का आधार पवित्रता है, तेरे जीवन का आधार पवित्रता है। हम लोग समझते हैं सिर्फ चर्च आएंगे और चर्च में हम अच्छी अच्छी बातें करेंगे और बाकी जीवन हम अपने ऑफिस में काम करते हैं, कहीं भी काम करते हैं, किसी से भी कुछ भी मजाक करते रहेंगे, चलेगा।
कुछ भी मजाक करेंगे, कुछ भी गालियां देंगे, अपने मुंह से कुछ भी गलत शब्द निकालेंगे, चलेगा नहीं। अगर आप घर में भी हैं, अपने होठों को अनुशासन में रखिए, अपनी जीभ को अनुशासन में रखिए, अपनी दृष्टि को अनुशासन में रखिए, अपने कान को अनुशासन में रखिए, पवित्रता के साथ। हालेलुया। आप बहुत सी चीजें गलत सुनते होंगे, लेकिन आपको उनको अंदर नहीं लेना है। आपको यह ध्यान रखना है, अगर आप अलर्ट नहीं होंगे तो जो सुन रहे हैं, जो आप गलत देख रहे हैं, वो आपके अंदर जा रहे हैं, और जब वो आपके अंदर जा रही हैं तो वो आपके अंदर गलत आत्मा को लेकर आ रही हैं, अंधकार को लेकर आ रही हैं। Praise the Lord. इसलिए जहां कहीं गलत बात हो रही है वहां से हट जाइए। अगर ऐसे दोस्त हैं जो सिर्फ गलत से गलत बात करते हैं, मेरा मशवरा है उन दोस्तों से दोस्ती तोड़ दीजिए। हमें अपने आप को अपवित्र नहीं करना है, क्योंकि आपकी पवित्रता ही आपका आधार है परमेश्वर के संग खड़े होने का। हेलो, कोई भी हो दोस्त, कितनी इंक्रीमेंट मिल रही हो, कुछ भी हो, आपका आधार है पवित्रता। क्योंकि मेरे भाई मेरी बहन, आपको याद रखना है कि मुझे वो जीवन नहीं खोना है, वो प्रतिज्ञा जो परमेश्वर ने मुझे दी है कि वो मुझे अपने संग लेकर जाएगा पिता परमेश्वर के चरणों में, मुझे उस प्रतिज्ञा के साथ चलना है। Praise the Lord. मुझे यहां का कुछ भी छोड़ना पड़े चलेगा, लेकिन वो आसन जो परमेश्वर मुझे देने वाला है उसको नहीं छोड़ सकता मैं। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए चार चीजें उन्होंने, चार चीजों को अपने अंदर अनुशासन, धीरज के साथ विश्वास, प्रार्थना और पवित्रता, इन चीजों को साथ में रखकर जब वो चले तो उन्होंने यारिहो की दीवार को गिरा दिया। परिक्रमा करते थे, छह दिन तक उन्होंने परिक्रमा, परिक्रमा की, सातवें दिन सात बार परिक्रमा की और याजकों ने तुरही बजाई और उसके बाद उन्होंने जय जयकार की। Praise the Lord. जब आप मिलकर जय जयकार करते हैं, क्या अपने घर में बैठकर मिलकर जय जयकार करते हैं? आप सोचते हैं पड़ोसी सुन ना लें, या रात को दस बज गए हैं यार पड़ोसी ना सुन लें, या सुबह छह बजे हैं यार पड़ोसी ना सुन लें। एक मन एक दृष्टिकोण से जय जयकार करिए।
गा-, गीत गाइए परमेश्वर के साथ, उसको बताइए कि यस मैं महसूस करता हूं, मैं जानता हूं कि तू मेरे साथ है। ड्यूटी मत निभाइए, प्रार्थना करने की ड्यूटी मत निभाइए। जैसे आजकल होता है कि पास्टर ने कहा तो सुबह प्रार्थना करिए, ड्यूटी मत निभाइए, दिल से करिए। क्या आप चाहते हैं कि आप रोज उन्नति पाएं? हालेलुया। चाहते हैं? कितने लोग चाहते हैं कि मेरे स्वभाव में उन्नति आए, मेरी बुद्धि में उन्नति आए? चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? बस डिसिप्लिन के साथ, ईमानदारी के साथ, दिखावे के लिए नहीं, अपने शरीर को नहीं, आत्मा के अनुसार चलना सीखिए। प्रभु आपको आशीष देगा। हालेलुया। कितने लोगों ने आज का वचन ग्रहण किया? प्रभु आपसे बहुत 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 प्यार करता है। आपके जीवन की हर समस्या आपके सामने घुटने पर है, घुटने पर है, मैं बता रहा हूं। अगर हम इन चार चीजों के साथ आप चलेंगे, आपकी कोई भी समस्या आपके सामने खड़ी नहीं होगी, घुटनों पे आ जाएगी। क्यों? क्योंकि परमेश्वर आपके साथ है, परमेश्वर आपके साथ है। Hallelujah, praise the Lord. जोर से बोलिए यीशु मसीह की, जोर से बोलिए यीशु मसीह की, एक साथ बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। पूरा नाम लेना है हमें। यीशु मसीह का नाम ईमानदारी और सामर्थ्य से लेना है, धन्यवाद के साथ लेना है और महसूस करना है कि वो है, हमारी सुन रहा है। ओके, गॉड ब्लेस यू। प्रभु आपसे बहुत प्यार करे। जो सामने देख रहे हैं उनके लिए भी प्रार्थना करता हूँ, प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे। God bless you, bye.